ज्ञान सरोवर में आप सबका फिर से एक बार स्वागत है और आज मैं फिर से लेके आई हूँ एक प्रेरणात्मक कहानी। कहानी बहुत ही प्यारी है, छोटी सी कहानी है, लेकिन बहुत अच्छी कहानी है। तो चलिए मैं कहानी शुरू करती हूँ। जंगल में एक पेड़ पर सुनहरी चिड़िया रहती थी। जब वह गाती थी तो उसकी चोंच से सोने के मोती झरते थे। एक दिन एक चिड़ीमार की नज़र उस पर पड़ गई। चिड़िया के मुँह से सोने के मोती झरते देखकर वह खुशी से फूला नहीं समाया। उसने मन ही मन कहा, वाह वाह, आज तो मेरे भाग्य खुल गए। अगर मैं इस चिड़िया को पकड़ लूँ तो यह मुझे रोज सोने के मोती देगी और मैं जल्दी ही धनवान हो जाऊँगा। मन में यह ख्याल आते ही चिड़ीमार ने ज़मीन पर जाल फैलाकर चावल के कुछ दाने बिखेर दिए। सुनहरी चिड़िया दाना चुगने नीचे उतरी और जाल में फंस गई। चिड़ीमार ने उसे पकड़ लिया और अपने घर ले आया। उस दिन से चिड़ीमार को रोज सोने के कुछ मोती मिलने लगे। देखते ही देखते वह धनवान हो गया। अब उसके पास धन तो बहुत था, लेकिन सम्मान नहीं था। यह बात उसे बेहद परेशान करती थी कि अब भी लोग उसे चिड़ी मार कहकर ही बुलाते थे, यानी कि वह धनवान बन चुका था, लेकिन फिर भी उसे लोग चिड़ी मार कहते थे, जो कि उसे अच्छा नहीं लगता था। वह सोचता कि ऐसा क्या करूँ कि लोग मेरा सम्मान करने लगे। एक दिन उसके दिमाग में एक युक्ति आई। उसने चिड़िया के लिए सोने का एक सुंदर सा पिंजरा बनवाया और सोने के पिंजरे सहित वह चिड़िया राजा को भेंट कर दी। उपहार देते समय उसने राजा से कहा, महाराज, यह चिड़िया आपके महल में मधुर गीत गाएगी और रोज आपको सोने के मोती भी देगी। यह उपहार पाकर राजा बहुत प्रसन्न हुआ। उसने चिड़ीमार को दरबार में ऊँचा पद दे दिया। जल्दी ही राजा के पास भी ढेर सारे सोने के मोती जमा हो गए। राजा ने सोने के पिंजरे सहित वह चिड़िया अपनी प्रिय रानी को दे दी। रानी ने पिंजरे का दरवाज़ा खोलकर चिड़िया को आज़ाद कर दिया और सोने का पिंजरा शाही सुनार को देकर कहा, इस सोने के पिंजरे से मेरे लिए सुंदर सुंदर गहने बना दो।
आजाद होकर चिड़िया बोली, रानी तुम धन्य हो जो तुमने मुझे आजाद किया। तुम्हारे दिल में अपार दया है और लालच भी नहीं है। मुझे कैद में रहना बुरा लगता था। कहकर वह चिड़िया जंगल की तरफ उड़ गई। अब वह रोज रानी का गुणगान करने लगी थी। तो इस प्रकार इस छोटी सी कहानी से हमें जो बहुत बड़ी शिक्षा मिलती है वो यह कि कभी भी पशु पक्षी को पिंजरे में बंद नहीं रखना चाहिए। वो अपनी ही दुनिया में आज़ाद होकर ज़्यादा खुश रहते हैं। आशा है आज की कहानी भी आपको ज़रूर अच्छी लगी होगी। तो आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।